हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स आज हम मैं डिस्कस करूंगा exercise 11.2 question number two and question number three. अब question number two and question number three देखने में दोनों सेम लगेंगे, पर इसकी फिगर में बहुत डिफरेंस आ जाता है जब बनाओगे आप, कंस्ट्रक्ट करोगे। अब उसमें एक बीच में एक लॉजिक लगेगा, बस वो आपने लॉजिक समझना है कि किस क्वेश्चन में ट्रायंगल ऊपर बनेगा, किस ट्रायंगल, किस क्वेश्चन में ट्रायंगल नीचे बनेगा। अब सबसे पहले मैं क्वेश्चन नंबर टू की बात कर रहा हूँ। देखो टू में मैं क्या दे रखा है, construct a triangle A B C in which B C equal to eight. Question number two, सबसे पहले हमें एक बी सी लाइन ड्रॉ करनी है, कितने, एट सेंटीमीटर। बी पे कितना एंगल, 45, तो बी पे 45 का डिग्री का एंगल बना लो, जीरो ये 60, 120, 60 और 120 के बीच में आपका 90 हो जाएगा, और 90 और 0 के बीच में आपका 45 होता है। तो ये फर्स्ट वीडियो में आपने एंगल बनाने सीखे होंगे, तो ये आ गया 45। अब इसके बाद ए बी माइनस ए सी हमें दे रखा है 3.5, तो आपने क्या करना है, बी पे कंपास रख के कट करना है 3.5, ये एक्स पॉइंट आ गया, तो यहाँ से ये डिस्टेंस है 3.5, ये वाले डिस्टेंस बी एक्स जो डिस्टेंस है, ये वाली डिस्टेंस है, ये कितना है 3.5। इसके बाद आपने एक्स को सी से ज्वाइन कर देना है। इसके बाद क्या करना है, एक्स को सी से ज्वाइन कर देना है, जैसे आपने क्वेश्चन नंबर वन में देखा है। क्वेश्चन नंबर वन में भी हमने जिस भी लाइन को ज्वाइन किया है उसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, मैं इसमें जो लिख दे रहा हूँ perpendicular bisector of C X, C X का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करना है। एक बार एक्स पे कंपास आधे ज़्यादा खोल के इधर आर्क इधर आर्क, सी पे इधर आर्क इधर आर्क, इनको ज्वाइन कर दो, ठीक है। अब इसको ज्वाइन कर दो, इसको भी आगे बढ़ा दो, जहाँ भी ये आगे मिलेगा तो ये जो पॉइंट होगा ये हमारा ए होगा, इसको सी से ज्वाइन कर देना। किसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर करना है, हमें करना है सी एक्स का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आधे ज़्यादा खोल के एक्स पे रखा, आधे ज़्यादा खोल के इधर आर्क इधर आर्क, फिर सी पे इधर आर्क इधर आर्क, और इनको ज्वाइन कर दिया। ये डॉटेड लाइन इस वाली लाइन को जहाँ भी कट करेगी इस लाइन को और आगे बढ़ा देना, अगर बाई चांस छोटी बन रही है तो इसको और आगे बढ़ा देना, ठीक है ना, कहीं ना कहीं ज़रूर मीट होंगी। उस पॉइंट को आपने ए रखना है। उसके बाद मेजरमेंट के लिए क्या करोगे, A B minus A C, A B measure करना, उसमें से ए सी माइनस करना, तो 3.5 आना चाहिए आपका, 3.5 आना चाहिए। अब देखो ये हो गया question number 2। Question number 3, construct a triangle P Q R in which Q R equal to 6 centimetre and Q equal to 60 degree. देखो बेटा क्वेश्चन नंबर 3, एक क्यू आर लाइन ड्रॉ की 6 सेंटीमीटर, क्यू पे एंगल कितना बनाएंगे 60 डिग्री का, क्यू पे रखा ये 60, ठीक है। अब इसमें इसको ना नीचे भी ज्वाइन कर देना, ऊपर भी एक्सटेंड करना, नीचे भी करना एक्सटेंड। माइनस करने पर कितना है 2, तो यहाँ पे क्यू पे कंपास रखा और यहाँ 2 कट कर दिया, तो ये मेरा एक्स पॉइंट आ गया। ये 2 सेंटीमीटर होना चाहिए यहाँ से नीचे की तरफ। 60 का एंगल बनाया, ये जितना उतना ही नीचे आगे बढ़ा दिया, यहाँ 2 कट कर दिया, इसको ज्वाइन कर दिया, ठीक है। अब आपने सोचा भाई इस क्वेश्चन में भी माइनस है, ए बी माइनस ए सी, तो ऊपर कट किया है, इसमें भी माइनस है तो ये नीचे कट कर दिया, तो ये हुआ क्यों? तो देखो बेटा इसके लिए एक लॉजिक है। लॉजिक क्या है, पहले तो मैं इसको लिख रहा हूँ, A B minus A C equal to 3.5 है। अगर मैं इसको देखूं ए बी माइनस ए सी, जो लॉजिक जो इसमें काम करता है, ए और ए हटाओ, आप रीड क्या करोगे इसको, बी सी, बी सी ही लाइन दे रखी है, ए और ए हटा, क्या बचा बी सी, तो बी सी ही लाइन इसके कि आपको ध्यान रहे कि हाँ भाई इस क्वेश्चन में ऐसा क्यों करेंगे। बी सी दे रखा है, यहाँ भी ये बी सी बना तो ऊपर की तरफ। अब यहाँ चे-, यहाँ चेक करो, P R minus P Q, P से पी हटाओ, क्या बचा आर क्यू, पर दे क्या रखा है क्यू आर, उल्टा दे रखा है, उल्टा दे रखा है तो नीचे की तरफ ध्यान रखना, सेम बने तो ऊपर कट करना है। अगर ये पी, ये P Q minus P R होता तो ऊपर कट करते, पर ये उल्टा आर क्यू बना तो नीचे कट करेंगे। अब इसका किसका perpendicular bisector, perpendicular bisector of R X का करना है, तो एक्स पे कंपास रखना, एक आर ऊपर, आर पे पहली आर को कट करे, इनको ज्वाइन करते हुए एक लाइन, जहाँ भी ये कट एक दूसरे को मीट करेंगे, ये पॉइंट हमारा होगा पी, इसको ज्वाइन कर दो भाई, तो जो ये हमारा ट्रायंगल बनेगा, ये वाला ट्रायंगल बन जाएगा जो हमें चाहिए था। ठीक है, इसमें आप P R minus P Q करके देखना, तो आपका अगर टू आता है तो ठीक है, टू पॉइंट वन या वन पॉइंट नाइन आता है तब भी ठीक है, गैप ज़्यादा है तो इसका मतलब आपने कोई कंस्ट्रक्शन दोबारा एक बार चेक करनी है। सेम इसमें जो हमारा जो हमें ट्रायंगल चाहिए था ये वाला ट्रायंगल हमारा आ गया, triangle A B C. Okay बेटा, thank you and have a nice day.